इस डाल को देख रहे हैं अब इसे कहते हैं कुल्थी इसका डाल भी बनाया जाता है इसका उल्वा चारू नामक एक सामबार भी बनाया जाता है जो कि मैंने बनाकर दिखाया है आपको पता है इसे खाने से किट्नी में जो स्टोन है न वो स्टोन बिल्कुल पिगल कर निकल ज कहते हैं कन्नड में उलूली कहते हैं तेलगू में उलुवा कहते हैं नमस्ते नमस्ते जी बहुत दिन बाद वीडियो बनाना हुआ है तो अब से मैं रेगुलर रहूंगी रेगुलर बेस में वीडियो बनाऊंगी एक या दो दिन में एक वीडियो कमपलसरी आएगा इसलिए बने रहेगा इस चैनल पर मित्रों आप ये जो दाल देख रहे हैं इसमें ये भी स्प्रॉट आये हैं इसे स्प्रॉट बना कर भी आप खा सकते हैं होर्स ग्राम है ये आपको पता है ये गुणों का भंदार है कि दी में स्टोन बना और जिनको डियाबिटीस है वो लोग इसे जरूर यूज किशेगा और जिनको वेट डॉस करना है ना उनके लिए बहुत बढ़िया है जी हां वजन घटाता है ये दाल आप इसे अपनी आहार पत्तिती में शामिल कर सकते हैं जी हां हफते में एक या दो बार आप से खा सकते हैं या फिर आप इसको जो घुबुनी कहते हैं उस तरह बना कर भ दिखाए है उल्वा चारू बहुत इजी है फ्रेंट आप उस तरह का सामबर भी बना के खा सकते हैं देखिए यही है वो सामबर इस तरह से ही मैंने सामबर बनाया है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है आप जाकर उस सामबर को देखना चाते हैं कैसे ब वो जानवर घोडे को चना किलाते हैं शायद इसी लिए इसे घोडे के नाम पर ही होर्स ग्राम नाम पड़ा वो सकता है इसमें जो जो पोशक तत्व है न वो हमारे शरीर के लिए बहुत जरूरी है जैसे कि इसमें फाइबर है, प्रोटीन है, कैल्शियम है, फासफरस, आइरन, धियामिन, आधी पोशक तत्व इसमें मौजूद है मित्रोटी को आपके अहार पद्दती में अवश्य ही शामिल करेगा, ऐसा करने से पेट में, किड्नी में जो भी पत्री है, पैल्स जैसे बीमारी में भी ये फाइदा करता है पीलिया यानी जॉंडिस को ये फी करता है मित्रोट, इसलिए आप इसे अपने अहार पद्दती में अवश्य यूज कीजेगा, कॉलेस्टरॉल विवल को बिल्कुल कम करता है, डियाबडिस कंट्रोल करता है, लीवर के लिए भी वहुँच जादा फाइदे मन्दे के कुल पूती का जो उबला हुआ पानी होता है उससे आप सूप बनाकर पिए, इससे बुखार कम होता है और सदी में भी फाइदा पहुंचता है तुरंत, तो अवश्य ही इस डाल को अपने अहार पद्दती में शामिल करिएगा, कैसा लगा ये जानकारी अवश्य पताएगा, प अवश्य ही